वर्ल्ड कप में जब हमारी टीम वर्ल्ड चैंपियन बनी थी 2024 में, वो आखिरी मौका था जब हमने विराट कोहली, Rohit Sharma को टी ट्वेंटी फॉर्मेट में ओपन करते हुए देखा था। इनफैक्ट आखिरी मौका था जब हमने इन दोनों लेजेंड्स को एक साथ बैटिंग करते हुए देखा था टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। उसके बाद इन्होंने संन्यास ले लिया। उसके बाद भारतीय टीम गई जिम्बाब्वे के दौरे पर। वहां पर मैच में Shubman Gill ओपन करते हुए नजर आए abhishek Sharma के साथ में। फिर abhishek Sharma को पीछे धकेल दिया गया, फिर Shubman Gill ने ओपन किया यशस्वी जायसवाल के साथ में। और इसमें Shubman Gill का कोई गलत फैसला नहीं था, ये होना था। जायसवाल बाहर नहीं बैठते, लेकिन जैसे ही आए उन्होंने जायसवाल के साथ में ओपन किया। उसके बाद हम गए श्रीलंका। श्रीलंका में एक बार फिर से Shubman Gill और जायसवाल ने ओपन किया, लेकिन Shubman Gill के साथ में कुछ परेशानी होती है। उसके बाद SANJU SAMSON ओपन करने के लिए आ जाते हैं यशस्वी जायसवाल के साथ में। लेकिन अब जब भारतीय टीम को नए टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अगेंस्ट बांग्लादेश मैच खेलना है, यहां पर TEAM INDIA ने अपनी नई सलामी जोड़ी बना ली है, क्योंकि यहां पर ना तो आपके पास में Shubman Gill हैं और ना ही आपके पास में यशस्वी जायसवाल हैं। विराट कोहली, Rohit Sharma ने पहली टी ट्वेंटी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया। तो कौन अब भारतीय टीम के लिए सलामी भूमिका में नजर आएगा? किस तरीके से ये दोनों बल्लेबाज कोहराम मचाने के लिए तैयार हैं और क्या Shubman Gill की जगह खतरे में टी ट्वेंटी फॉर्मेट में हो जाएगी? क्योंकि ये दोनों बल्लेबाज मारक क्षमता इतनी ज्यादा रखते हैं कि अगर मारने पर आ जाएं तो फिर छह ओवर में सौ रन भी कम पड़ेंगे। तो चैनल को Subscribe कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और लगातार बने रहें sports talk के साथ में। कौन से शहर से आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगा दोस्तों। तो बांग्लादेश के खिलाफ में ग्वालियर में पहला टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा छह तारीख को, उसके बाद दूसरा नौ तारीख को, तीसरा बारह तारीख को खेला जाएगा। लेकिन छह तारीख का जो मैच है भारत बनाम बांग्लादेश के बीच में, उसमें TEAM INDIA ने, SURYA KUMAR YADAV ने एक तरीके से मान करके चलें कि यह तय कर लिया है कि SANJU SAMSON ओपन करेंगे abhishek Sharma के साथ में। abhishek Sharma के बारे में तो सबको पता था कि वो एकमात्र सलामी बल्लेबाज इस टीम में हैं, लेकिन दूसरे कौन से बल्लेबाज हैं जो कि ओपन करेंगे, वो SANJU SAMSON आपके लिए ओपन करते हुए नजर आएंगे। SANJU SAMSON के पास में भी बहुत ज्यादा मौके हैं नहीं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बना करके आप लोगों को बताया, बहुत सारे लोग उस वीडियो पर नाराज हो गए कि अरे अभिषेक भाई क्यों कह रहे हो कि कम मौके हैं। जो फैक्ट है मैं आपको बता रहा हूं, जितनी मेरी समझ है उस हिसाब से मैंने कहा, क्योंकि जिस तरीके से इस समय अजीत अगरकर सर फैसले ले रहे हैं, जो रन करेगा, जो कंटिन्यूअसली परफॉर्म करेगा वो टीम में रहेगा, अन्यथा बहुत सारे प्लेयर्स हैं जो कि लाइन लगा करके खड़े हैं तो उनको फिर मौका दे दिया जाएगा। तो इसलिए SANJU SAMSON को रन करना पड़ेगा, लेकिन मारक क्षमता वाले बल्लेबाज हैं, इसमें कोई शक नहीं है। SANJU SAMSON के पास में दुनिया में हर तरीके का स्ट्रोक है, जिधर चाहे उधर से रन बना सकते हैं, चाहे वो अपर कट हो टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, चाहे वो बिल्कुल बैलेंस करके स्ट्रेट ड्राइव हो, चाहे वो फ्लिक करके छक्का लगाना हो या हेलीकॉप्टर शॉट हो, SANJU SAMSON लगाने में एक्सपर्ट है। दूसरे ट्रेविस हेड से भी ज्यादा खतरनाक बल्लेबाज हैं abhishek Sharma, और इनके लिए मैं क्लैप करना चाहूंगा। मतलब 2022 आईपीएल में पूरी तरीके से फेल हुए, 2023 में बिल्कुल इंपैक्ट नहीं डाल पाए, लेकिन 2024 में आकर के कोहराम मचा दिया बाएं हाथ के इस खब्बू बल्लेबाज ने। कमाल की बैटिंग की abhishek Sharma ने, और इनफैक्ट जिम्बाब्वे में इन्होंने शतक भी लगाया था, लेकिन बहुत अनफॉर्चुनेट था कि इनको श्रीलंका में जब हमारी टीम गई थी इनको शामिल नहीं किया गया। लेकिन सबको पता है बड़े टैलेंटेड बल्लेबाज हैं, और अगर इनके बल्ले पर गेंद आने लग गई तो फिर ये एक ऐसे बल्लेबाज हैं जो 6 से 7 ओवर में अपना 100 रन पूरा कर सकते हैं। और इसका ट्रेलर हमने देखा था जब लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ में सनराइजर्स हैदराबाद का मैच था, किस तरीके से abhishek Sharma और ट्रेविस हेड ने कुटाई पिटाई ठुकाई लगाई थी, तो बताने की जरूरत नहीं है। तो नए जो सलामी जोड़ी इस समय भारतीय टीम के लिए बैटिंग करते हुए नजर आएगी वो abhishek Sharma है और साथ ही साथ SANJU SAMSON है। साथ ही मैंने कहा कि कहीं Shubman Gill की जगह ना खतरे में पड़ जाए, उसके पीछे रीजन है जो मैं पहले भी बता चुका हूं आप लोगों को। देखिए, 3 टी ट्वेंटी मैच अभी हमें खेलने हैं BANGLADESH के खिलाफ में, इसके बाद 4 टी ट्वेंटी मैच हमें खेलने हैं साउथ अफ्रीका के खिलाफ है, जिसकी शुरुआत 8 नवंबर को होगी। 8 नवंबर से लेकर के 15 नवंबर के बीच में हमें 4 टी ट्वेंटी मैच खेलना है। और जिस तरीके से TEAM INDIA लगातार टेस्ट मैचेस खेल रही है, न्यूजीलैंड के खिलाफ में 1 से 5 नवंबर तक आपको आखिरी टेस्ट मैच खेलना है, फिर 22 नवंबर से आपको ऑस्ट्रेलिया में 5 टेस्ट मैच की श्रृंखला के लिए जाना है, तो उससे पहले भारतीय टीम कैंप लगाएगी ऑस्ट्रेलिया में। तो ऐसे में Shubman Gill का जाना बिल्कुल पॉसिबल नहीं है दक्षिण अफ्रीका। अभी 7 मैच इन खिलाड़ियों को मिलेंगे और अगर इन्होंने अपनी पहचान बना ली, अपनी जगह बना ली, तो फिर इनको बाहर करना बड़ा मुश्किल होगा। ये एकदम रियलिटी है। तो देखते हैं abhishek Sharma और साथ में SANJU SAMSON किस तरीके से बैटिंग करते हैं। उम्मीद है कि कहर बरपाएंगे, उम्मीद है कि BANGLADESH के गेंदबाजों के खिलाफ में रनों का अंबार लगाएंगे। आप लोगों का क्या मानना है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगा। चैनल को Subscribe कर दीजिएगा, वीडियो को जरूर लाइक कर लीजिएगा दोस्तों।